अब जो हम एवरिबन आज हम communication कर नेक्स्ट टॉपिक करेंगे और इस टॉपिक के अंदर जो हैं हम next हमारा question करेंगे topic हम complete कर चुके हैं कि types of communication कितने होते हैं अब जो हम उससे related questions को solve करेंगे आईए अब हमारा first question देखते हैं और अगर आप channel पर नई है तो previous questions को ज़रूर देख लें और साथ की साथ मैं आपको NTE, Net Exam, Paper 1 and Paper 2 Commerce की totally free of course आपको complete course करांगी इसी channel को सबसे पहले हम question को समझने की कोशिश करेंगे हमेशे question को समझना बहुत ज़्यादा important है तो हमारा question क्या कहता है आईए देखते हैं writing in a personal diary अब आप क्या कर रहे हैं आपकी खुद की एक personal diary है उसमें आप लिख रहे हैं और otherwise recording one's thoughts या फिर अपने thoughts को कहीं पर आप record कर रहे हैं feelings are example of तो अगर आप कुछ भी ऐसा काम कर रहे हैं मतलब क्या आप कर रहे हैं या तो आप personal आपकी कोई diary है आप उसके अंदर लिख रहे हैं या फिर आप record कर रहे हैं अपने thoughts को अपनी feelings को तो यह किस चीज़ के example है relationship के basis पर यानिक element के basis पर हमारे जो communication थे उनको उसने चार पार्ट में divide कहा था, first हमारा था इंटर, इंटर पर्सनल उससे पहले जो था हमारा इंटरा पर्सनल सा इंटरा पर्सनल इंटर पर्सनल नेक्स जो है ग्रुप कोम्निकेशन एंड लास्ट पॉन इस मास कोम्निकेशन अब इन में क्या क्या डिफरेंज था है इंटर यानि कि हम अपने आपसे बात करें इंटर यानि कि हम किसी दूसरे इंसान के साथ बात कर रहे हैं और वो प Pharaoh को कर रहे हैं, जिसे कि ऑग्ली करें यह पूरी नियूस चैनल पर नियूस दिख पर लिख देना तो उसको हम क्या कहींगे फर्स्ट ओप्शन हमारा आता है इंटर पर्सनल कम्मिकेशन जैसे कि मैंने आपको बताया कि इंटर पर्सिनल क्या होता है खुद से बातचीत करना आप कुछ से लिख कर बात कर रहे हैं या फिर अकेले बैठे हैं तो आपके दिमाग में कोई थोट आया है तो आप उसको कहीं पर note down करेंगे या फिर आप किसी क्या करेंगे उसको record करें यह मान लेता है video recording गराब कर रहे उस चीज़ की तो उसको हम क्या कहेंगे intrapersonal communication कहेंगे उसका option क्या होगा हमारा intrapersonal communication हम उसको कहेंगे यह हमारा correct option है इंटर पर्सनल क्यों नहीं हो नहीं है क्योंकि यहां पर दो लोगों के बीच में बात होती है mass communication यहां पर large audience होती है very large audience होती है इस वज़े से यह options गलत है और none of the option हमारे क्योंकि फैले यह भी पता है इंटर पर्सनल में कुछ से हम बाते करते हैं तो यह हमारे आज के question था अगर आपको कोई doubt है तो comment में जरूर कुछ है and thanks for watching